Hello everyone, now we will understand what is eliciting effect. Eliciting effect model पे डिपेंड नहीं करता कि ना उसके बिहेवियर पे डिपेंड करता है। ये क्या है? ये एक मास इफेक्ट होता है या मास बिहेवियर होता है। जैसे अगर आपकी क्लास में या फिर आपके स्कूल में कोई परफॉर्मेंस होती है तो आप क्या करते हैं, सब क्लैपिंग करते हैं और सब हूटिंग वगैरह करते हैं। तो अगर एक बच्चा हूटिंग कर रहा है तो सारे बच्चे हूटिंग करने लगते हैं, सारे बच्चे क्लैपिंग करने लगते हैं। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इलिसिटिंग इफेक्ट कहते हैं। इसमें इफेक्ट जो है एक बच्चे की वजह से नहीं आया, इसमें सब बच्चों, सब बच्चे एक साथ एक प्रोसेस करने लगते हैं। तो मतलब ये क्राउड का प्रोसेस है, इसको इलिसिटिंग इफेक्ट कहते हैं। जैसे अगर आप किसी क्लास में एंट्री कर रहे हैं या फिर आप किसी स्पोर्ट इवेंट में जा रहे हैं और एक स्पोर्ट इवेंट में अगर एक पर्सन क्लैपिंग कर रहा है, एक पर्सन हूटिंग कर रहा है, तो बाकी सब भी उसके बिहेवियर को कॉपी करने लगेंगे। इस प्रोसेस को क्या कहते हैं, इलिसिटिंग इफेक्ट कहते हैं।